नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel art-gyan-kala में। हमारा टॉपिक कंप्लीट हो चुका है सिंधु घाटी की सभ्यता का, तो अब हम आपके लिए लाए हैं क्वेश्चन सीरीज। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारत में हड़प्पा का बृहद स्थल है। तो पहला ऑप्शन है राखीगढ़ी, दूसरा ऑप्शन है धोलावीरा, तीसरा ऑप्शन है कालीबंगन, चौथा ऑप्शन है लोथल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? भारत में हड़प्पा का सबसे बड़ा बृहद स्थल, मतलब बड़ा स्थल है, कौन सा है? मैंने आपको बताया भी था, राखी गढ़ी। राखी गढ़ी अब पहले नंबर पर हो गया है। दूसरा प्रश्न है, हड़प्पा मोहनजोदड़ो किस सभ्यता से संबंधित है? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो किस सभ्यता से संबंधित है? गुप्त काल से, शुंग काल से, सिंधु घाटी से या मौर्य काल से? तो किससे संबंधित है? सिंधु घाटी से। इसका राइट आंसर क्या होगा? सिंधु घाटी से। मोहनजोदड़ो की मूर्तिकला डांसिंग गर्ल किस श्रेणी की है? तो मोहनजोदड़ो की जो मूर्ति है डांसिंग गर्ल, वो किस श्रेणी की है, मतलब वो किससे बनी है? टेराकोटा से बनी है, चमकदार बलुआ पत्थर से बनी है, कांस्य में बनी है या लोहे में बनी, लोहे में बनी है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? कांस्य। किससे बनी है? कांस्य से बनी है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, हड़प्पा सभ्यता के लोग निम्न में से किसकी पूजा करते थे? तो किसकी पूजा करते थे? विष्णु की, गणेश की, पशुपति की या ब्रह्मा की? तो किसकी पूजा करते थे हड़प्पा सभ्यता के लोग? पशुपति शिव की। नेक्स्ट प्रश्न है, दाढ़ी युक्त पुजारी किस काल से संबंधित मूर्ति शिल्प है? तो दाढ़ी युक्त जो पुजारी है वो किस काल से संबंधित है? गुप्त काल से, मौर्य काल से, सिंधु घाटी से या कुषाण काल से? तो ये सारे काल तो अभी आपने नहीं पढ़े हैं, इसलिए इस, इसका सही आंसर क्या होगा? अगर पढ़े भी हैं तो गुप्त काल, मौर्य काल, कुषाण काल में दाढ़ी युक्त पुजारी जी संबंधित नहीं है। किससे संबंधित है? सिंधु घाटी से। सिंधु घाटी में आपने पढ़े हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, विश्व में सबसे पहले खेत कहाँ जोता गया था? हड़प्पा में, कालीबंगन में, रोपड़ में या रंगपुर में? तो विश्व में सबसे पहले खेत कहाँ जोता गया था? जब मैं आपको पढ़ा रही थी कालीबंगन, तो तब मैंने आपको बताया था कहाँ जोता गया था, कालीबंगा में। सबसे पहले खेत कहाँ जोता गया था? खेत के जो साक्ष्य मिले हैं जुते हुए, वो हमें कालीबंगा से प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की लिपि की जानकारी खुदाई से प्राप्त किन वस्तुओं से होती है? तो सिंधु सभ्यता की लिपि की जानकारी खुदाई से प्राप्त किन चीज़ों से होती है? तो किन चीज़ों से होती है? आभूषणों से होती है, मोहरों से होती है, मूर्तियों से होती है या टीलों से होती है? तो लिपि किस पर मिली है? मोहरों पर, मोहरों पर अंकित मिली है। इसका सही आंसर क्या होगा?
मोहरे होगा। इसकी मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस धातु की बनी है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस धातु की बनी है? तांबे से बनी है, कांसे से बनी है, टिन से बनी है या पीतल से बनी है? तो किससे बनी है? मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति जो अभी पीछे आया था डांसिंग गर्ल, किससे बनी है? कांसे से बनी है। मोहनजोदड़ो स्नानागार के पूर्व में स्थित स्तूप का निर्माण किस काल में किया गया था? तो मौर्य काल में किया गया था, शुंग काल में किया गया था, कुषाण काल में किया गया था या सातवाहन काल में किया गया था? तो मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो स्नानागार के जो पूर्व में स्थित एक स्तूप है दोस्तों, उस स्तूप का निर्माण कुषाण काल में किया गया था। कब किया गया था? कुषाण काल में। इसका सही आंसर है सी। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, सिंधु घाटी की सभ्यता का आकार कैसा था? तो सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी उसका आकार कैसा था? आयताकार था, चतुर्भुजाकार था, वर्गाकार था या त्रिभुजाकार था? तो कैसा आकार था? आयताकार उसका आकार था। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु घाटी की मोहरें बनी हैं। तो सिंधु घाटी की मोहरें किस चीज़ की बनी है? सिंधु घाटी की मोहरें मिट्टी की बनी है, चमड़े की बनी है, लोहे की बनी है या कंक्रीट की बनी है? किस चीज़ की बनी है सिंधु घाटी की मोहरें? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा मिट्टी की। जब मैं आपको सिंधु घाटी की मोहरों के बारे में बता रही थी, मोहरें यानी सील के बारे में, तब मैंने आपको बताया था कि यहाँ मिट्टी की मोहरें सबसे ज़्यादा हमें मिलती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक नगर हड़प्पा संस्कृति का नहीं है? हड़प्पा संस्कृति का नहीं है तो कालीबंगा, बनावली, लोथल या गिरिनगर। अब आप देखिए, जब हम आपको हड़प्पा सभ्यता पढ़ा रहे होते हैं तो उसमें आपको कालीबंगा भी पढ़ाया था, बन-, बनावली भी पढ़ाया था, लोथल भी पढ़ाया था। क्या गिरिनगर पढ़ाया गया था? नहीं। तो इसका मतलब क्या होगा? इसका जो आंसर होगा वो सही क्या होगा? गिरिनगर। मतलब निम्न में से एक नगर हड़प्पा संस्कृति का नहीं है, वो कौन सा नहीं है? गिरिनगर नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न आता है, सैंधव सभ्यता का प्रमुख रूप से, सैंधव सभ्यता जो थी वो प्रमुख रूप से प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर तो आपको पता होगा, वास्तुकला के लिए, चित्रकला के लिए, मूर्तिकला के लिए या सभी के लिए। तो सिंधु सभ्यता जो प्रमुख रूप से प्रसिद्ध है वो थी वास्तुकला के लिए। उसकी वास्तुकला के उत्कृष्ट उदाहरण हमें सिंधु सभ्यता में देखने को मिलते हैं। दुशाला ओढ़े योगी की मूर्ति कहाँ सुरक्षित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में, रामपुर संग्रहालय उत्तर प्रदेश में, पटना संग्रहालय बिहार में या राष्ट्रीय संग्रहालय कराची में? तो दोस्तों दुशाला ओढ़े योगी की जो मूर्ति है वो राष्ट्रीय संग्रहालय कराची में सुरक्षित है।
इसका सही आंसर क्या होगा? डी होगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट प्रश्न है, पुरातात्विक स्थल, पुरातात्विक महत्व का स्थल लोथल कहाँ स्थित है? देखिए, ये लोथल के बारे में पूछ लिया है, लोथल कहाँ स्थित है? तो लोथल कहाँ स्थित है? पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, गुजरात में या सामाजिक जीवन पर आधारित। तो ये क्या होगा? ये समाज, ये है इसका आंसर गुजरात। कहाँ है लोथल? गुजरात में स्थित है। सैंधव सभ्यता का प्रसिद्ध स्नानागार कहाँ से मिलता है? सैंधव सभ्यता का जो प्रसिद्ध स्नानागार है वो कहाँ से मिलता है? चन्हुदड़ो से, तक्षशिला से, हड़प्पा से या मोहनजोदड़ो से? तो सैंधव सभ्यता का प्रसिद्ध स्नानागार कहाँ से मिलता है हमें? मोहनजोदड़ो से। सबसे बड़ा स्नानागार कहाँ से मिलता है? मोहनजोदड़ो से। अब दूसरा प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की लिपि की अवधि है। देखिए, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला प्रश्न है। जब आपको मैं सिंधु सभ्यता पढ़ा रही थी, इसके सन के बारे में बताया था, तब भी ये बात मैंने आपको बताई थी कि ये बहुत ही ध्यान देना है आपको। देखिए इसके ऑप्शन देखते हैं। तीन हज़ार ईसा पूर्व से बाईस हज़ार ईसा पूर्व तक, चार हज़ार से छत्तीस सौ ईसा पूर्व तक, चार हज़ार से तीन हज़ार ईसा पूर्व तक या अट्ठाईस सौ पिछहत्तर से एक हज़ार ईसा पूर्व तक। अब आप देखिए आपको इसमें कौन सा प्रश्न, कौन सा आंसर सही लगता है। तो देखिए, क्या ये आंसर होगा इसका? नहीं। ये होगा? नहीं। ये होगा? नहीं। ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि आपको बताया था एक हज़ार इतना तो कम नहीं था, उसमें नहीं आएगा। अब इसका आंसर होगा ए। सही आंसर क्या होगा? ए। नेक्स्ट है, प्रथम धातु मूर्ति किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? तो प्रथम धातु जो मूर्ति है वो हमें किस सभ्यता से मिलती है? वैदिक सभ्यता से मिलती है, सिंधु सभ्यता से मिलती है, मौर्य सभ्यता से मिलती है या फिर गुप्त सभ्यता से मिलती है। तो कहाँ से मिलती है? सिंधु सभ्यता से। इसका ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, सिंधु सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता क्या थी? तो सिंधु सभ्यता की जो सबसे प्रमुख विशेषता थी वो क्या थी? अर्थव्यवस्था थी वहाँ की, धार्मिक जीवन था, नगर योजना थी या सामाजिक जीवन था वहाँ का। तो वहाँ की सिंधु सभ्यता की सबसे प्रमुख विशेषता क्या थी? वहाँ का, वहाँ की नगर योजना। क्या थी? वहाँ की नगर योजना थी। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, सर्वप्रथम उत्खनन कार्य किस स्थान पर हुआ है? तो दोस्तों सबसे पहले उत्खनन कार्य किस स्थान पर हुआ है ये जानना बहुत ही जरूरी है। तो चलिए देखते हैं, हड़प्पा में हुआ था, सिंधु सभ्यता में हुआ था, मोहनजोदड़ो में हुआ था या चन्हुदड़ो में हुआ था। तो सबसे पहले उत्खनन कार्य कहाँ हुआ था? हड़प्पा में हुआ था।
नेक्स्ट प्रश्न है, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग हुआ? देखिए, ये प्रश्न जब मैं आपको पढ़ा रही थी सिंधु सभ्यता लास्ट में, सिंधु सभ्यता की वास्तुकला, तब मैंने आपको बताया था कि ये प्रश्न आ सकता है और ये प्रश्न इसी तरीके से आता है, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग हुआ है? तो देखिए, क्या सफ़ेद रंग का प्रयोग हुआ है, काले रंग का प्रयोग हुआ है, पीले रंग का प्रयोग हुआ है या फिर लाल रंग का प्रयोग हुआ है? तो हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर जो रंग किया गया था वो लाल रंग था। कौन सा रंग था? लाल। और काले रंग से उसके ऊपर चित्रकारी की गई है। अगर यहाँ पर पूछता हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग से चित्रकारी की गई है, तो इसका आंसर होता काला, बी। अब पूछ रहा है हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग हुआ है, तो रंग का जो प्रयोग हुआ है वो है लाल। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा का संबंध है किससे है? मिस्र से है, ईरान से है, ग्रीक से है या इंडस वैली से है? तो हड़प्पा का संबंध किससे है? इंडस वैली से है। नेक्स्ट प्रश्न जो आता है वो है सब सैंधव सभ्यता से प्राप्त पूर्ण परिपक्व प्रमाणिक कितने स्थलों को नगरों की संज्ञा दी जाती है? तो कितने नगरों को, कितने स्थलों को नगरों की संज्ञा दी जाती है? ऑप्शन है आठ, छः, चार या दो। तो इसका सही आंसर होगा छः। छः स्थलों को नगरों की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? ये तो आपको पता होगा, विश्व शिव सहाय ने, जॉन मार्शल ने, दयाराम साहनी ने या राखलदास बनर्जी ने। तो सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? जॉन मार्शल ने। हड़प्पा संस्कृति के जो अवशेष हैं वो कहाँ पर स्थित हैं? देखिए, अफगानिस्तान में स्थित हैं, पाकिस्तान में स्थित हैं, नेपाल में स्थित हैं या चीन में स्थित हैं। तो हड़प्पा संस्कृति के जो अवशेष हैं वो कहाँ स्थित हैं? ज़्यादातर पाकिस्तान में स्थित हैं। कहाँ स्थित हैं? पाकिस्तान में। तो दोस्तों, ये थी हमारी ट्वेंटी क्वेश्चन की सीरीज़। नेक्स्ट वीडियो में हम लेकर आएंगे नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन। आपको हमारी प्रश्न की सीरीज़ कैसी लगी, जो नहीं समझ में आया आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और मेरी ऑनलाइन क्लास लेने के लिए संपर्क कर सकते हैं nine five double nine six seven zero two double zero पर। ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो चुकी है। जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं, अपनी तैयारी करना चाहते हैं, वो कॉन्टैक्ट करके एडमिशन ले सकते हैं। धन्यवाद।